हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel accounting masterclass and this is the fifth lecture on the subject FinancialManagement. And इस टाइम हम लोग पढ़ रहे हैं एक बहुत ही important topic that is capital budgeting decision, जिसको Investmentdecision भी कहते हैं। तो चलिए एक बार देख लेते हैं कि जो लास्ट के जो दो लेक्चर्स थे उनमें हमने क्या डिस्कस किया था। तो लास्ट के जो दो लेक्चर्स थे, lecture third and lecture four, उनमें हमने ये सारे टॉपिक जो स्क्रीन पे इस टाइम आपको दिख रहे हैं, ये सारे ही टॉपिक हमने लेक्चर थर्ड में डिस्कस किया था और ये लेक्चर फोर में डिस्कस किया था। तो मैं आपको इस चैप्टर में जो हम capital budgeting का टॉपिक पढ़ रहे हैं, इसमें मैं आपको बता चुकी हूँ कि capital budgeting क्या है, इसके फीचर क्या है, कितनी टेक्निक्स हैं capital budgeting की। तो हमने देखा था छह टेक्निक्स हैं। फिर टाइम वैल्यू ऑफ मनी क्या है, कंपाउंडिंग और डिस्काउंटिंग क्या होता है, NPV मेथड जो सबसे पॉपुलर, सबसे ज्यादा फ्रिक्वेंटली यूज होने वाला जो मेथड है NPV मेथड, ये हमने डिटेल में समझा था, इस पर न्यूमेरिकल भी लगाए थे लेक्चर थर्ड में। फिर लेक्चर फोर में हमने दूसरा मेथड पढ़ा था, that was Profitability index, ये मेथड पढ़ा था। क्या मीनिंग है, क्या फॉर्मूला है, क्या एक्सेप्टेंस रूल है, न्यूमेरिकल मेरिट्स डीमेरिट्स, ये सब हमने डिटेल में लेक्चर फोर में पढ़ा था, ठीक है। और एक सजेशन है कि इस लेक्चर को देखने से पहले लेक्चर थर्ड फोर्थ भी देख लीजिएगा। लेक्चर थर्ड तो जरूर देख लीजिएगा क्योंकि उसमें capital budgeting का मैंने बेसिक डिस्कस किया है, क्योंकि जब तक capital budgeting नहीं समझ में आएगी, ठीक है, सारे मेथड्स और time value of money, compounding, discounting नहीं समझ में आएगा, तब तक आगे टॉपिक समझने में प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो थोड़ा सा लेक्चर थर्ड जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब मैं बताती हूँ कि आज के लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे। आज लेक्चर फाइव है, आज हम पढ़ेंगे Payback method. Payback method के meaning, formula, acceptance rule, merit, demerit और उस पर न्यूमेरिकल कराऊंगी। और उसके साथ ही हम चौथा method discounted discounted payback method, ये भी आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे। तो आज हम दो मेथड्स पढ़ने वाले हैं, ओके। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। capital budgeting technique, तो ये स्लाइड मैंने आपको लेक्चर थर्ड में दिखाई थी। मैंने बताया था जो capital budgeting के जो मेथड्स हैं, जो टेक्निक है, उनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, discounted and non discounted. Discounted मतलब जिनमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसीडर किया जाता है वो मेथड, और नॉन डिस्काउंटेड मतलब जिनमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी को नहीं कंसीडर किया जाता है। तो इसमें हम NPV मेथड पढ़ चुके हैं, Profitability index पढ़ चुके हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे ये Paybackperiodmethod, जो एक नॉन डिस्काउंटेड टेक्निक है। फिर क्योंकि ये नॉन डिस्काउंटेड टेक्निक थी तो इसलिए इसमें मॉडिफिकेशन किया गया और फिर इसी को डिस्काउंटेड टेक्निक में कन्वर्ट किया गया, जिसका नाम है Discounted paybackperiodmethod, ठीक। तो आज के लेक्चर में हम Paybackperiodmethod basic और उसी का Discounted paybackperiodmethod, ये दोनों मेथड आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, ओके। तो चलिए फिर बताती हूँ कि Payback method क्या होता है। तो Payback method सबसे पहले एक ट्रेडिशनल मेथड है, ये एक नॉन डिस्काउंटेड मेथड है for evaluating the investment proposal. आपके सामने तीन प्रोजेक्ट हैं, आप फाइनेंशियल मैनेजर है अपने कंपनी के, आपके सामने तीन प्रोजेक्ट हैं, आपको इवैल्यूएट करना है कि which project is good for investment, investment के लिए सबसे अच्छा प्रोजेक्ट कौन सा है इन तीनों में, ठीक है। तो जिस मेथड को यूज करते हैं, जिन टेक्निक्स को यूज करते हैं, वो सारी टेक्निक जो मैंने लास्ट स्लाइड में बताई थी, आप कोई भी टेक्निक यूज कर सकते हैं। तो उसमें एक नॉन डिस्काउंटेड जो मेथड है वो है Paybackperiodmethod. इस मेथड को यूज किया जाता है for evaluating the investment proposal. अब ये पे बैक होता क्या है? पे बैक मतलब क्या होता है? वापस, वापस करना, पे बैक करना। तो पे बैक नाम से ही समझ में आ रहा है, पे बैक में क्या है कि कितने साल लग जाते हैं, नंबर ऑफ ईयर्स रिक्वायर्ड, ठीक है, numbers of year required to recover the original cash outlay. जब भी कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था तो initial year C naught, year C naught मतलब इनिशियल ईयर में कुछ इन्वेस्टमेंट किया होगा, ठीक है। सपोज करिए दस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट किया था जब आपने प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था, तो इस दस हजार रुपए को रिकवर करने में कितने नंबर ऑफ ईयर लग जाते हैं, this is payback period, इसी को Payback पीरियड कहते हैं, ठीक है। और यही हम कैलकुलेट करते हैं Payback method में। देखिए मैंने लिखा है it is the number of year required, कितने साल लग जाते हैं to recover the original cash outlay जो आपने प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया था, तो वही होता है पे बैक, ठीक है। और अगर वो प्रोजेक्ट आगे चल के कांस्टेंट एनुअल कैश इनफ्लो देता है, पहले साल में आपने दस हजार का इन्वेस्टमेंट किया था और अगले कह लीजिए पांच साल तक वो जो प्रोजेक्ट है दो हजार, दो हजार, दो हजार करके अगले पांच साल तक आपको इनफ्लो देता है, ठीक है। तो फिर यानी इसका मतलब क्या है, जो दस हजार आपने इनिशियली लगाए थे वो अगले पांच साल में क्या हुए, रिकवर हो गए। तो यहाँ पे Payback पीरियड कितना हुआ, Payback पीरियड हुआ फाइव ईयर, ठीक। तो Payback पीरियड का फॉर्मूला क्या होगा, पे बैक कैसे निकाला जाता है, इनिशियल इन्वेस्टमेंट, जैसे इस एग्जांपल की बात करूं तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना था, दस हजार का, और एनुअल कैश इनफ्लो यानी हर साल कितने का कैश इनफ्लो हो रहा है, तो दो हजार का कैश इनफ्लो हो रहा है, तो दोनों को डिवाइड करिए, you will get five, पांच साल। तो Payback पीरियड क्या है, पांच साल, यानी पांच साल के अंदर जो है प्रोजेक्ट अपनी जितनी भी कॉस्ट है उसे रिकवर कर लेता है, ठीक है। तो this is payback method, this is one of the method for evaluating the investment proposal. Investment proposal को इवैल्यूएट करने का एक मेथड है और ये ट्रेडिशनल मेथड है। खास बात, this is non discounted method, जहां पे टाइम वैल्यू ऑफ मनी को नहीं कंसीडर किया जाता है, ठीक। फॉर्मूला क्या है, C naught by C, C naught मतलब इनिशियल इन्वेस्टमेंट, सी मतलब एनुअल कैश इनफ्लो यानी हर साल कितना कैश इनफ्लो आ रहा है, ठीक। चलिए एक क्वेश्चन कराती हूँ। एक क्वेश्चन है Payback method पे, अगर इक्वल कैश इनफ्लो हो रहा है मतलब हर साल इक्वल अमाउंट ऑफ मनी आ रहा है, तब Payback पीरियड कैसे निकालेंगे। तो Payback पीरियड क्या होगा, फॉर्मूला वही है, initial investment divided by annual cash inflow यानी सी नॉट बाई सी, ठीक। फॉर्मूला तो पता है।
देखिए क्वेश्चन क्या है, अज्यूम करिए एक प्रोजेक्ट है जिसका इनिशियल कैश आउटले है पचास हजार, यानी पचास हजार का इन्वेस्टमेंट किया। फिर उसके बाद जो वो प्रोजेक्ट है वो अगले सात साल तक कितना दे रहा है, बारह हजार पांच सौ। ठीक है, ये प्रोजेक्ट जब स्टार्ट किया था तो इसमें फिफ्टी के रुपीज लगा था और फिर अगले सात साल तक one two three four five six seven, अगले सात साल तक ये प्रोजेक्ट कितना, हर साल के एंड में कितना पैसा दे रहा है, बारह हजार पांच सौ। ठीक है, हर साल दे रहा है बारह हजार पांच सौ। तो आपको पता करना है Payback पीरियड। तो Payback पीरियड कैसे निकलेगा, इस पचास हजार को क्या करेंगे, जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है इसको आप डिवाइड करेंगे, फॉर्मूले में पुट करिए। इनिशियल इन्वेस्टमेंट पचास हजार, एनुअल कैश इनफ्लो हर साल कितना आ रहा है बारह हजार पांच सौ, इनको आप डिवाइड करेंगे you will get four year. यानी ये प्रोजेक्ट तो सेवन इयर्स तक चल रहा है लेकिन चार साल में ही पैसा रिकवर हो जा रहा है। ठीक है, ये तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, यानी जितना हमने इनिशियल इन्वेस्टमेंट किया है पचास हजार का, वो चार साल में पूरा पैसा रिकवर हो जा रहा है। ठीक, तो इस तरीके से निकाला जाता है। तो ये तो केस हो गया इक्वल कैश इनफ्लो का, जब कैश इनफ्लो बराबर हो रहा है, हर साल बारह हजार पांच सौ रुपए रिसीव हो रहे हैं। बट हमेशा तो ऐसा केस नहीं होता है ना, अनइक्वल कैश इनफ्लो भी तो होता है। तो सपोज करिए आपने प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया है, एक दूसरा क्वेश्चन करते हैं अनइक्वल कैश फ्लो का, दूसरा केस है अनइक्वल कैश फ्लो का। सपोज करिए आपने प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट किया है बीस हजार रुपए का, बीस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट हुआ है और फिर जो कैश इनफ्लो जनरेट हो रहा है अगले चार साल तक वो है आठ हजार, सात हजार, चार हजार और तीन हजार अगले चार साल तक। ठीक, तो आपको निकालना है Payback पीरियड, आपको Payback पीरियड निकालना है। ठीक है, this is the question. Initial investment है तो ये देखिए मैंने ऐसे टेबल बनाई है। सी नॉट क्या है, पहला साल जिसमें आपने इन्वेस्टमेंट किया है, C one, C two, C three, C four अगले चार साल। ठीक है, तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट आपने किया बीस हजार का, फिर अगले चार साल तक ये आपका कैश इनफ्लो हुआ। तो आपको निकालना है Payback periodmethod. तो यहाँ पे वो फॉर्मूला नहीं काम करेगा, यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जब अनइक्वल कैश फ्लो होता है तो यहाँ पे क्यूमुलेटिव निकालते हैं, क्यूमुलेटिव कैश इनफ्लो निकाला जाता है, क्यूमुलेटिव कैश इनफ्लो। ठीक है, पहले साल में देखिए ये तो सी नॉट ईयर यानी जब आपने इन्वेस्टमेंट किया, पहले साल में कितना पैसा टोटल रिकवर हुआ आठ हजार, दूसरे साल तक कितना पैसा टोटल रिकवर हो गया आठ प्लस सात पंद्रह हजार। ठीक है, फिर तीसरे साल तक टोटल पैसा कितना रिकवर हुआ, तो ये पंद्रह हजार प्लस चार हजार कितना हुआ उन्नीस हजार। ठीक है, हमें कितना देखना है, हमें देखना है बीस हजार कब रिकवर हो जाए, पूरा बीस हजार जो हमने इन्वेस्ट किया है कब रिकवर हो जाए। तो आप देखेंगे थर्ड ईयर के एंड तक हमारा उन्नीस हजार रिकवर हो गया है, यानी अब बचा कितना है, बचा है केवल एक हजार रुपए। ठीक है, उन्नीस हजार तीसरे साल के एंड तक उन्नीस हजार रिकवर हो गया है, बचा है केवल एक हजार। हमने यहाँ पे क्या निकाला, हमने यहाँ पे क्यूमुलेटिव निकाला, क्यूमुलेटिव कैश इनफ्लो।
ठीक है, तो बचा है एक हजार, ठीक है। और अब चौथे साल में कितना कैश इनफ्लो होगा, चौथे साल में तीन हजार का कैश इनफ्लो होगा। तो हम यहाँ पे अज्यूम करते हैं कि ये कैश फ्लो जो है इवन है, इवनली ड्यूरिंग द ईयर, यानी ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है ड्यूरिंग द ईयर. तो हम क्या करेंगे, ये जो एक हजार रुपए बचा है, उन्नीस हजार रिकवर हो चुका है, केवल बीस हजार होने में एक हजार बच रहा है, तो एक हजार जो बचा है इसको हम किससे डिवाइड करेंगे, अगले साल जो कैश इनफ्लो होगा, ठीक है, अगले साल जो तीन हजार का कैश इनफ्लो होगा उसको इससे डिवाइड कर देंगे, यानी एक हजार को तीन हजार से डिवाइड करेंगे, यू will get, और इसको अगर बारह महीने से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, इसको बारह महीने से साल में बारह महीने होते हैं ना, तो बारह महीने से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आ जाएगा चार महीने। तो इसका मतलब क्या है, Payback पीरियड कितना है इसमें, तीन साल, ये तीन साल तो लगा है क्योंकि तीन साल तक उन्नीस हजार रुपए आए हैं और जो बचा हुआ एक हजार है वो अगले चार महीने में आया है। तो यानी Payback पीरियड क्या है, थ्री ईयर फोर मंथ, ठीक, Payback पीरियड क्या है, थ्री ईयर फोर मंथ, ऐसे करके निकाला जाता है, थ्री ईयर फोर मंथ, ठीक। इसमें क्यूमुलेटिव का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। आपने यहाँ तक कैलकुलेट कर लिया, देख लिया उन्नीस हजार आया, बचा एक हजार, यानी बीस, बीस होने में एक हजार बचा, फिर एक हजार को इस तीन हजार से डिवाइड कर देंगे, मल्टीप्लाई करेंगे बारह महीने से, तो फिर आ जाएगा चार महीने। तो अनइक्वल के केस में ऐसे हम करते हैं, ठीक। अब जरा देखते हैं एक्सेप्टेंस रूल कैसे हम डिसाइड करेंगे। देखिए Payback पीरियड तो निकाल लिया, बट हमें तो मेन डिसीजन लेना है ना कि इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करें कि नहीं करें, प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करें कि रिजेक्ट करें, ये हमें मेन डिसीजन लेना है। तो इसके लिए क्या किया जाता है, जो Payback पीरियड आपने कैलकुलेट किया और जो आपकी कंपनी का जो टॉप मैनेजमेंट है उसने जो स्टैंडर्ड Payback पीरियड डिसाइड किया है, ठीक है, उससे इसको कंपेयर किया जाता है। अगर आपका कैलकुलेटेड Payback पीरियड ज्यादा है, ठीक है, और जो स्टैंडर्ड आपके कंपनी के टॉप मैनेजमेंट ने डिसाइड किया है वो अगर कम है तो प्रोजेक्ट को रिजेक्ट कर दिया जाता है। एग्जाम्पल बताती हूँ, सपोज करिए आपने निकाला Payback पीरियड आ रहा है फोर ईयर, ठीक है, यानी जो पैसा है वो चार साल में रिकवर होगा, लेकिन टॉप मैनेजमेंट ने डिसाइड किया कि नहीं, ऐसा प्रोजेक्ट बताओ जो तीन साल में जिसका पैसा रिकवर हो जाए या दो साल में जिसका पैसा रिकवर हो जाए, तो यहाँ पे तो ज्यादा है ना, तो इस प्रोजेक्ट को रिजेक्ट कर देंगे। बट आपने एक ऐसा प्रोजेक्ट बताया, ठीक है, ऐसा प्रोजेक्ट आप इवेल्युएट कर रहे हैं, फिर उसका जो है Payback पीरियड वन ईयर ही है, यानी एक साल में पैसा वापस, जितना लगाओगे एक साल में पैसा वापस, पूरा रिकवर हो जाएगा। और आपके टॉप मैनेजमेंट ने डिसाइड किया था स्टैंडर्ड दो साल, तो ऐसे प्रोजेक्ट को तो एक्सेप्ट कर लिया जाएगा ना। तो Payback पीरियड कैलकुलेटेड अगर लेस होगा Payback पीरियड स्टैंडर्ड से तो एक्सेप्ट करेंगे प्रोजेक्ट को, अदरवाइज रिजेक्ट करेंगे, ठीक है। तो वही देखिए मैंने लिखा है कि सेट बाय द मैनेजमेंट, जो भी कंपनी है, ये कंपनी का डिस्क्रिप्शन है कि कंपनी जो भी स्टैंडर्ड है या मैक्सिमम Payback पीरियड है क्या डिसाइड करती है, ये कंपनी का डिस्क्रिप्शन है, ठीक है। अब ये जो Payback periodmethod है इसको रैंकिंग के लिए भी यूज किया जाता है। अगर डिफरेंट प्रोजेक्ट हैं, project A B C D, चार प्रोजेक्ट है, इनको अगर रैंक करना है कि कौन सा अच्छा मेथड है, कौन सा अच्छा प्रोजेक्ट है, ठीक है, अगर रैंक करना है तो भी ये मेथड हम यूज करते हैं। हाईएस्ट रैंक किस प्रोजेक्ट को देंगे, जिससे पैसा सबसे जल्दी रिकवर हो जाए, यानी जिसका शॉर्टेस्ट पे बैक पीरियड हो वो प्रोजेक्ट सबसे अच्छा। और सबसे बुरी रैंकिंग, सबसे लोएस्ट रैंकिंग हम किसे देंगे, जिस प्रोजेक्ट में सबसे लॉन्गेस्ट, सबसे हाईएस्ट पे बैक पीरियड है, यानी जिसका पैसा सबसे देर से रिकवर हो रहा है उसको हम लोएस्ट रैंकिंग देंगे। तो ये मेथड रैंकिंग के लिए भी यूज किया जाता है, ठीक। अब इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स की अगर हम बात करें तो मेरिट्स क्या है? मेरिट्स तो सबसे पहले ये है, देखिए कितना इजी था कैलकुलेट करना, हमने कितने आसानी से कैलकुलेट कर लिया, कोई प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकालनी थी। अभी तक मैंने आपको जितने मेथड्स पढ़ाए हैं, मैंने आपको NPV पढ़ा दिया, पीआई पढ़ा दिया, आगे चल के आईआरआर पढ़ाऊंगी, तो आप देखेंगे हर जगह आपको क्या करना पड़ रहा है, प्रेजेंट वैल्यू निकालनी पड़ रही है, उसके लिए प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है, मेहनत करनी पड़ रही है, कैलकुलेशन ज्यादा होते हैं और समझने में भी थोड़ा सा दिक्कत हो रही है। लेकिन this method is easy to understand and easy to compute, बहुत आसानी से कैलकुलेशन कर लेंगे, बहुत आसानी से सब समझ जाएंगे, ठीक है। तो मेरिट है इसकी पहली। दूसरी मेरिट है, ये जो मेथड है ये लिक्विडिटी पे ज्यादा एम्फेसाइज करता है। लिक्विडिटी मतलब जितना हमने इन्वेस्टमेंट किया है वो पैसा कितनी जल्दी लिक्विड होकर हमारे पास आ जाता है, वो पैसा कितनी जल्दी कैश में रिकवर हो जाता है, इस मेथड पे ज्यादा एम्फेसाइज है, ठीक है। तो ये इसकी मेरिट है। अगर हम डीमेरिट्स की बात करें तो सबसे पहले तो डीमेरिट ये है कि ये नॉन Discounted method है, यहाँ पर टाइम वैल्यू ऑफ मनी को नहीं कंसीडर किया जाता है, उसे इग्नोर किया जाता है, पहली डीमेरिट। दूसरी डीमेरिट है, ये खास बात है, दूसरी डीमेरिट क्या है कि cash flow occurring after the payback period, payback period के बाद जो कैश फ्लो होगा उसको इस मेथड में नहीं कंसीडर किया जाता है। सोचिए, जो भी कैश फ्लो होगा पे बैक पीरियड के बाद उसको नहीं कंसीडर किया जाता है। ये मैं अभी आपको एग्जांपल से बताऊंगी ये वाला, ठीक है। फिर तीसरी इसके डीमेरिट है कि इस मेथड को आ, मतलब अकेले यूज नहीं किया जाता है। This method is use along with NPV या फिर कोई दूसरा मेथड है उसके साथ हमेशा यूज किया जाता है, ठीक है। क्योंकि इस मेथड के थोड़े इसमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी नहीं कंसीडर करते और प्लस ये जो सेकंड लिमिटेशन है ये भी है, तो इसकी डीमेरिट थोड़ी ज्यादा है, तो इसलिए इस मेथड को कभी अकेले नहीं यूज किया जाता है प्रोजेक्ट को इवेलुएट करने के लिए। इसको यूज किया जाता है along with the other method like NPV या आईआरआर मेथड, ठीक है। और इस मेथड को हम स्क्रीनिंग के लिए यूज कर सकते हैं। कई प्रोजेक्ट, अगर सपोज करिए हमारे सामने दस प्रोजेक्ट हैं, ठीक है, तो हम इनिशियल लेवल पे स्क्रीनिंग के लिए, छांटने के लिए इस मेथड को यूज कर सकते हैं, बाकी फाइनल डिसीजन इस मेथड से नहीं दिया जाता है, ठीक है। अब मैं जरा ये जो मैंने सेकंड पॉइंट आपको बताया था ना, इसको मैं एक्सप्लेन करती हूँ कि कैसे cash flow occurring after the payback period कैसे नहीं कंसीडर किया जाता है। एक एग्जाम्पल लेते हैं, सपोज करिए दो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट एक्स एंड वाई। इसमें इनिशियल इन्वेस्टमेंट जो किया गया प्रोजेक्ट में चार हजार का दोनों में इनिशियल इन्वेस्टमेंट था। प्रोजेक्ट एक्स की पहले बात करते हैं। प्रोजेक्ट एक्स में पहले साल जो है कोई कैश इनफ्लो नहीं हुआ, कुछ पैसा नहीं आया। दूसरे साल में चार हजार रुपए आया, तीसरे साल में दो हजार आया, ठीक है। यानी कैश सॉरी प्रोजेक्ट एक्स की अगर मैं बात करूं तो दो साल में पूरा पैसा आ गया, चार हजार इन्वेस्ट किया था, चार हजार पूरा आ गया।
प्रोजेक्ट वाई की बात करते हैं, प्रोजेक्ट वाई में भी 4000 का इनिशियल इन्वेस्टमेंट था, पहले साल में 2000 आया, दूसरे साल में 2000 आया, तो यहाँ पे भी 4000 पूरा रिकवर हो गया दो साल के बाद, ठीक है। और तीसरे साल में इसमें कोई पैसा नहीं आया, ठीक। तो अगर मैं Payback पीरियड निकालूं दोनों प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट एक्स और वाई का, तो दोनों साल का कितना आएगा, दोनों प्रोजेक्ट का कितना आएगा, दो साल आएगा, क्योंकि दो साल में दोनों का पैसा रिकवर हो गया है, चार हजार रुपए पूरा रिकवर हो गया है, ठीक है। तो Payback पीरियड कितना है दोनों प्रोजेक्ट का, दो साल निकल गया। लेकिन हम NPV मेथड भी पढ़ चुके हैं। अगर मैं इसी डेटा को लेके, ये जो डेटा है इसी डेटा पे अगर मैं NPV लगाऊं, NPV मेथड लगाऊं टेन परसेंट के रेट से, तो आप देखेंगे प्रोजेक्ट एक्स का NPV है 806, पॉजिटिव 806, और प्रोजेक्ट वाई का NPV है निगेटिव 530। और हम जानते हैं NPV मेथड हम पढ़ लिए हैं कि जो पॉजिटिव NPV होता है वो उस प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट किया जाता है, और अगर निगेटिव NPV है तो उस प्रोजेक्ट को रिजेक्ट किया जाता है, ठीक है। तो जो NPV मेथड लगाएंगे तो उसके अकॉर्डिंग तो प्रोजेक्ट एक्स को एक्सेप्ट करना चाहिए, बट इस method payback period method के अकॉर्डिंग क्या है, प्रोजेक्ट एक्स और प्रोजेक्ट वाई बराबर है, दोनों बराबर है, ठीक है। और एक चीज और है जो मैं पॉइंट बता रही थी कि देखिए प्रोजेक्ट एक्स में यहाँ पे छह हजार रुपए रिकवर हो रहे हैं। अगर ये प्रोजेक्ट सपोज करिए तीन साल चलता है तो प्रोजेक्ट एक्स में दो साल तक चार हजार, तीसरा साल भी मिला ले तो छह हजार रुपए रिकवर हो रहे हैं, रिकवर नहीं छह हजार रुपए आ रहे हैं, बट प्रोजेक्ट वाई में केवल चार हजार रुपए आ रहे हैं, ठीक है। तो उसके हिसाब से भी प्रोजेक्ट एक्स ज्यादा अच्छा है, लेकिन Payback पीरियड तो केवल दो साल आया ना, तो अगर हम केवल Payback पीरियड निकालें तो उससे तो हमें ये पता चल रहा है कि दो साल बराबर है, यानी प्रोजेक्ट एक्स और प्रोजेक्ट वाई बराबर है। लेकिन जब हम NPV मेथड या अगर हम टोटल कैश आउटफ्लो मतलब इनफ्लो, जो भी पूरा कैश इनफ्लो आया है during the life of the project, project की पूरी लाइफ में जितना कैश इनफ्लो आया है वो कंसीडर करें तो कहानी कुछ और है। तो इस मेथड की एक लिमिटेशन ये है कि जो भी Payback Periodmethod के बाद जो कैश इनफ्लो होता है वो कंसीडर नहीं किया जाता है, तो ये इसकी लिमिटेशन है। तो देखिए इससे अगर केवल आप Payback Periodmethod से अपना डिसीजन देते तो वो तो गलत हो जाता, ठीक है। तो ये इसकी डीमेरिट है। अब आगे बढ़ने से पहले Discounted Paybackperiodmethod पढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहती हूँ, अभी तक यानी जनवरी 2022 तक मेरे चैनल पे मैं ये सारे सब्जेक्ट, ये जो लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट है ये अपने चैनल पे कवर कर चुकी हूँ। एक्चुअली काफी स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन रहता है कि मैं कौन से सब्जेक्ट कवर कर चुकी हूँ, कौन से नहीं पढ़ाया है मैंने, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको बता दे रही हूँ, this is the list of subject which I have already covered on my channel. ये सारे सब्जेक्ट मैं कवर कर चुकी हूँ आज की तारीख यानी जनवरी 2022 तक। मोर देन 300 वीडियो लेक्चर्स मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ अभी तक। और अगर ये वीडियो आप दो तीन महीने बाद देख रहे हैं, 2023 में देख रहे हैं, ठीक है, या 2024 में देख रहे हैं, तो इनमें कई दूसरे नए सब्जेक्ट ऐड हो चुके होंगे। तो सबसे बढ़िया है कि आप मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट चेक करिए, तो वहां पे आपको ये लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट तो मिलेंगे ही और भी कई नए सब्जेक्ट मिलेंगे।
तो मेरा बस यही कहना है कि इन वीडियो लेक्चर्स का फायदा उठाइए, इनकी हेल्प से खुद भी पढ़िए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर करिए। और चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है, मेरे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि तभी आपको नोटिफिकेशन मिल पाएगी ऑफ my new video. जब भी मैं नया वीडियो डालूंगी आपको नोटिफिकेशन तभी मिलेगी जब आप बेल प्रेस करके ऑल पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब मैं बताती हूँ आपको Discounted Paybackperiodmethod. तो अभी हमने देखा जो Paybackperiodmethod है उसमें लिमिटेशन थी कि उसमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी को नहीं कंसीडर करते थे, उसमें जो फ्यूचर में कैश फ्लो हो रहा है उसको डिस्काउंट नहीं किया जाता था, उसकी प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकाली जाती थी, ठीक है, ये लिमिटेशन थी। तो इसीलिए उस मेथड को मॉडिफाई किया गया और डिस्काउंटेड कैश फ्लो निकाला गया। तो जब डिस्काउंटेड कैश फ्लो निकाला गया तो उस मेथड का नाम क्या हो गया, उस मेथड का जहां पे आप डिस्काउंटेड कैश फ्लो यूज करेंगे तो मेथड क्या हो गया, Discounted Paybackperiodmethod हो गया। तो Discounted Paybackperiodmethod क्या है, ये भी वही मेथड है, बेसिक वही है कि कितने नंबर ऑफ ईयर लगते हैं, कितना नंबर ऑफ, अ, पीरियड लगता है in recovering the investment outlay. जो भी इनिशियल इन्वेस्टमेंट किया था उसको रिकवर करने में कितना ड्यूरेशन लगता है, कितना पीरियड लगता है, कितना समय लगता है, कितने साल कितने महीने लगते हैं, वो इस मेथड में भी निकाला जाता है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज है on present value basis, present value basis पे, यानी जो फ्यूचर कैश इनफ्लो है उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाल करके आप कैलकुलेट करते हैं कि कितने ड्यूरेशन में इनिशियल कैश आउटले, आउटले जो है वो रिकवर होगा। तो इसी को कहा जाता है Discounted Paybackperiodmethod, यानी कितने साल में वो पैसा रिकवर होगा, keeping the present value basis, यानी प्रेजेंट वैल्यू बेसिस पे, यानी present value of cash inflow को कंसीडर करते हुए कितने सालों में इनिशियल कैश आउटले रिकवर होगा। तो यही है Discounted Payback पीरियड। लेकिन इसकी भी पता है वही डीमेरिट है जो Paybackperiodmethod की थी कि जो भी कैश आउटफ्लो होगा आफ्टर द Payback पीरियड, ठीक है, Payback पीरियड अगर दो साल का है, ठीक है, दो साल का Payback पीरियड है, तो दो साल के बाद भी अगर प्रोजेक्ट से कुछ कैश इनफ्लो हो रहा है तो इस मेथड में उसको नहीं कंसीडर किया जाता है। तो इस मेथड की भी यही डीमेरिट है जो पिछले जो Paybackperiodmethod की थी, ठीक है। अब जरा एक छोटा सा क्वेश्चन इस पे भी मैं बताती हूँ। यहाँ पे दो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट पी एंड क्यू। इसमें इनिशियल इन्वेस्टमेंट हुआ प्रोजेक्ट में चार हजार का, जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ कैपिटल या कह लीजिए जो डिस्काउंट रेट है दैट इज टेन परसेंट, ठीक है। तो आ, हम निकालेंगे सिंपल Payback पीरियड निकालेंगे, Discounted Payback पीरियड निकालेंगे और NPV, ठीक है। तीनों चीज निकाल के जरा इवेलुएट करते हैं विच प्रोजेक्ट इज गुड, कौन सा प्रोजेक्ट अच्छा है इन्वेस्टमेंट के लिए। चलिए पहले प्रोजेक्ट पी की बात करते हैं। प्रोजेक्ट पी में जो डेटा दिया गया है क्वेश्चन में, प्रोजेक्ट पी में इनिशियल चार हजार का इन्वेस्टमेंट था, पहले साल में तीन हजार रुपए आया, दूसरे साल में एक हजार, तीसरे साल में एक हजार, चौथे साल में एक हजार। ये है प्रोजेक्ट पी का इनफ्लो, ये इनफ्लो हुआ अगले चार साल तक, ठीक।
और ये आउटफ्लो चार हजार रुपए लगाया। प्रोजेक्ट क्यू की बात करें तो चार हजार रुपए इसमें भी लगाया, इनिशियल कैश आउटले हुआ ये। पहले साल में जीरो रुपए आया, दूसरे साल में चार हजार, तीसरे साल में एक हजार, चौथे साल में दो हजार। तो ये है प्रोजेक्ट क्यू की कहानी, ठीक। अब अगर सिंपल Payback पीरियड आपको कैलकुलेट करने को कहा जाए तो सिंपल Payback पीरियड मतलब होता है कि कितने साल में जो इन्वेस्टेड अमाउंट है वो रिकवर होता है। तो कितने साल में हो रहा है बताइए। अगर मैं प्रोजेक्ट पी की बात करूं तो चार हजार कितने साल में हो रहा है, ये तो दो साल में रिकवर हो गया। तीन हजार, एक हजार, यानी दो साल में रिकवर हो गया। तो सिंपल Payback पीरियड आ गया प्रोजेक्ट पी का दो साल। और अगर मैं प्रोजेक्ट क्यू की बात करूं तो यहाँ पे देखिए पहले साल में जीरो, दूसरे साल में चार हजार, यानी यहाँ पे भी दो साल में पूरा पैसा रिकवर हो गया। तो सिंपल Payback पीरियड तो आ गया आसानी से दो साल, ठीक। अब अगर Discounted Payback पीरियड आपको यूज करना है तो डिस्काउंटेड पेबैक में तो सबसे पहले आपको डिस्काउंटेड वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ठीक है, डिस्काउंटेड कैश फ्लो कैलकुलेट करना है। जो मैंने पिछला वीडियो जो NPV मेथड और उस और लास्ट जो वीडियो था Profitability index, जिसमें मैंने बहुत डिटेल में फॉर्मूला बताया है कि कौन सा फॉर्मूला यूज होता है। प्रेजेंट वैल्यू निकालना है तो आपको क्या करना पड़ता है, फ्यूचर वैल्यू। दो मेथड है, या तो आप टेबल मेथड यूज करिए जो मैंने पिछले वीडियो में बताया है, टेबल मेथड यूज करिए या फॉर्मूला मेथड यूज करिए। फॉर्मूले में present value equals to future value divide one plus R का पावर एन, ठीक है, इसको कहते हैं प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। ये जो होता है ना प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, इसको फ्यूचर वैल्यू से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्रेजेंट वैल्यू आ जाती है, ठीक है। डिटेल में देखना है तो पिछले दो वीडियोस में बहुत डिटेल में मैंने ये बताया है। तो उसी को यूज करके तीन हजार की प्रेजेंट वैल्यू निकाली, तो तीन हजार की प्रेजेंट वैल्यू क्या है, टू सेवन टू सेवन, ठीक है। Discounted Payback पीरियड में क्या करना पड़ेगा आपको, ये जो कैश इनफ्लो है ना इनको डिस्काउंट करना पड़ेगा, यानी उनकी प्रेजेंट वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो चलिए प्रोजेक्ट पी के लिए निकालते हैं। प्रोजेक्ट पी में present value of cash inflow, present value निकालेंगे तो चार हजार का तो कोई प्रेजेंट वैल्यू नहीं होगी ना, क्योंकि ये तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, ये तो आज की तारीख पे ही इन्वेस्टमेंट है, तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, इसकी कोई प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकल जाती। बट जो एक साल बाद पैसा मिलेगा, एक साल बाद तीन हजार मिलेगा, लेकिन आज की तारीख पे उसकी वैल्यू क्या है, टू सेवन टू सेवन। कैसे निकला है उसके लिए पिछले दो वीडियोस आप देख सकते हैं, नहीं तो ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, ठीक है। इससे आप प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे। फिर ऐसे ही एक हजार जो दो साल बाद मिलेगा उसकी प्रेजेंट वैल्यू है एट टू सिक्स, तीन साल बाद जो एक हजार मिलेगा उसकी प्रेजेंट वैल्यू है सेवन फाइव वन, चार साल बाद जो एक हजार मिलेगा उसकी प्रेजेंट वैल्यू है सिक्स एट थ्री। तो ये आपने प्रेजेंट वैल्यू निकाल ली, ठीक। अभी केवल प्रोजेक्ट पी की बात करते हैं, ये प्रेजेंट वैल्यू निकाल ली। अब Discounted Payback पीरियड निकाले, तो इसके लिए मैंने आपको बताया था कि जब अनइक्वल कैश फ्लो होता है, अनइक्वल कैश फ्लो होता है तो हम क्या करते हैं, तो हम क्यूमुलेटिव वाला कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, क्यूमुलेटिव कैश फ्लो निकालते हैं। तो ये देखिए मैंने प्रोजेक्ट पी के लिए ये निकाला है।
देखिए सी नॉट इनिशियल चार हजार का इन्वेस्टमेंट था, पहले साल में इतना इनफ्लो आया, दूसरे साल में इतना, तीसरे साल में इतना, चौथे साल में इतना, ये क्या है, प्रेजेंट वैल्यू है, ठीक है। अब आपको निकालना है डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड, तो हम क्यूमुलेटिव निकालेंगे। पहले साल में क्यूमुलेटिव यही सेम है 2727, दूसरे साल का क्यूमुलेटिव क्या होगा, दिस प्लस दिस, इन दोनों को 2727 और 826 को प्लस करो, आएगा 3553, यानी चार हजार रुपए रिकवर करने हैं और दूसरे साल तक कितना रिकवर हो गया है 3553, ठीक है, इतना रिकवर हो गया है पैंतीस सौ तिरपन, इतना रिकवर हो गया है। तो यानी बचा कितना बचा है, बचा पता करने के लिए क्या करेंगे, चार हजार में से थ्री फाइव फाइव थ्री को माइनस करेंगे, you will get four four seven, यानी फोर फोर सेवन बचा है। दो साल तक कितना रिकवर हो गया थ्री फाइव फाइव थ्री, यानी फोर फोर सेवन बचा है। अब अगर मैं तीसरे साल की बात करूं तो तीसरे साल में इनफ्लो कितना हो रहा है सेवन फिफ्टी वन, तो फोर फोर सेवन को सेवन फिफ्टी वन से डिवाइड करेंगे, यू विल गेट पॉइंट सिक्स, यानी पे बैक पीरियड क्या है दो साल और पॉइंट सिक्स, तो टू पॉइंट सिक्स ईयर, ठीक है, टू पॉइंट सिक्स ईयर, ये आ गया प्रोजेक्ट पी का डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड। और अगर प्रोजेक्ट क्यू की बात करूं तो प्रोजेक्ट क्यू में भी सबसे पहले तो हम प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेंगे, चार हजार की प्रेजेंट वैल्यू, एक हजार की प्रेजेंट वैल्यू, एक हजार जो तीन साल बाद मिलने वाला है, और जीरो की तो जीरो ही होगी, ठीक है, और चार साल बाद जो मिलने वाला है दो हजार, उसकी प्रेजेंट वैल्यू तो हमने निकाल ली। फिर उसको देखिए, इसके ये मैंने क्यू के लिए भी टेबल बनाई है। आज की तारीख पे आपने चार हजार इन्वेस्ट किया है और अगले चार साल तक आपका ये इनफ्लो है। तो अगर हमें पे बैक पीरियड निकालना है तो क्यूमुलेटिव का कॉन्सेप्ट, पहले साल में जीरो, दूसरे साल में इन दोनों को सम करो, ये आया, ठीक है। तो दूसरे साल तक चार हजार रिकवर करने हैं, दूसरे साल तक थ्री थ्री जीरो फोर रिकवर हो गया है, तो यानी बचा कितना, बचा है सिक्स नाइन सिक्स। कैसे निकला, हमने चार हजार में से ये फिगर माइनस किया है, तो यानी सिक्स नाइन सिक्स बचा है रिकवर करने के लिए। और तीसरे साल में इनफ्लो कितना है सेवन फिफ्टी वन, तो सिक्स नाइन सिक्स डिवाइडेड बाई सेवन फिफ्टी one करेंगे तो पॉइंट नाइन आएगा। इसका मतलब क्या है, दो साल, ठीक है, और पॉइंट नाइन, तो टू पॉइंट नाइन ईयर में ये पैसा रिकवर हो जाएगा, ठीक है। तो टू पॉइंट नाइन के आ गया डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड। तो इस तरीके से प्रोजेक्ट पी और क्यू का हमने डिस्काउंटेड पे बैक पीरियड निकाल लिया, ठीक है। तो इस तरीके से निकाला जाएगा और फिर डिसीजन दिया जा सकता है। लेकिन इसकी लिमिटेशन है, यहाँ पे जो भी कैश फ्लो हो रहा है after the pay back period, pay back period तो आ गया दो साल कुछ महीने पे, ये आया दोनों ही मेथड का, लेकिन इसके बाद भी तो कैश फ्लो हो रहा है। ये देखिए, इसके कुछ ज्यादा ही मैंने इस स्लाइड पे घुस दिया है। उसके बाद अगर मैं बात करूं पे बैक पीरियड तो यहाँ तक आ गया, दो साल तक में, दो साल छह महीने और दो साल नौ महीने में हो गया, 2.6 ईयर एंड 2.9 ईयर में रिकवर हो गया, लेकिन उसके बाद भी तो कैश फ्लो हो रहा है, तो इसको इस मेथड में नहीं कंसीडर करते हैं, ये इसकी लिमिटेशन है। इसीलिए इन दोनों मेथड को सेपरेटली नहीं यूज किया जाता है, इसको यूज किया जाता है अलॉन्ग विद अदर मेथड। और यही डेटा यूज करके अगर आप NPV कैलकुलेट करेंगे ना, तो आप पाएंगे NPV जो है प्रोजेक्ट ए प्रोजेक्ट पी की है पॉजिटिव, 987 और प्रोजेक्ट क्यू की है पॉजिटिव 1421। तो यानी NPV मेथड के according project Q is more suitable as project P. ठीक है, NPV हम कहते हैं ना पॉजिटिव आए तो एक्सेप्ट करो, नेगेटिव आए तो रिजेक्ट करो। यहाँ पे पॉजिटिव आ रहा है and this figure is greater, ये ज्यादा ग्रेटर है, तो हम फिर उसके अकॉर्डिंग डिसीजन लेंगे। तो इस तरीके से हम simple pay back period, discounted pay back period और NPV तो मैं लास्ट लेक्चर में बता चुकी हूँ। तो इस तरीके से ये मेथड लगा के हम कैलकुलेट करते हैं और फिर फाइनली डिसीजन देते हैं कि project should be invest, project में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो this is all about today's lecture. ये था पूरे आज का लेक्चर का कंटेंट। I hope आपको समझ में आया होगा आज जो भी मैंने पढ़ाया है। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.